नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore. Pathfinder मेरे द्वारा एक नई शुरुआत है यूपीएससी सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स के लिए। यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आऊँगा यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। आज इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Juvenile Justice Act के बारे में। To be very specific, Juvenile Justice Act में जो रीसेंट बदलाव हुए हैं, सरकार ने उसमें कुछ चेंजेस किए हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। जुवेनाइल का मतलब क्या होता है? किशोर। किशोर यानी कि वो बालक या बालिकाएं जो अपने टीन एजेस में हैं, आप रफली कह सकते हैं। उसकी एक एग्जैक्ट डेफिनेशन है जो आपको आगे पता चलेगी। तो ये किशोर न्याय अधिनियम Juvenile Justice Act भारत में आज़ादी के बाद कई बार बदल चुका है। लास्ट चेंजेस, इसमें मेजर चेंजेस आए थे 2015 में जब कानून आया था और 2016 में उसके रूल्स को नोटिफाई किया गया था। अभी उन रूल्स में कुछ बदलाव किया गया है। भारत सरकार की कैबिनेट ने कल इन बदलावों को ओके कर दिया था। अब जल्द ही इनको गैजेट में प्रकाशित कर दिया जाएगा और फिर ये ऑफिशियली लागू हो जाएंगे। लेक्चर की शुरुआत से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है। Providing free legal aid to the citizens is contained under which part of the constitution? यानी कि नागरिकों को मुफ्त में न्यायिक सहायता प्रदान करना ये राज्य की कॉन्स्टिट्यूशनल जिम्मेदारी है, लेकिन ये संविधान के किस हिस्से में कहा गया है आपको मुझे बताना है। फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, ट्राइब्यूनल्स या फिर स्पेशल प्रोविजंस। आंसर आपको मिलेगा लेक्चर के अंत में। अब दोस्तों, Pathfinder Unacademy ग्रुप का एक हिस्सा है और यहाँ पर Unacademy platform पर आपको भारत के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम और अन्य एग्जाम्स के लिए भी पढ़ाया जाता है। यहाँ पर आपको without paying a single rupee हजारों लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी फ्री में। कई स्पेशल क्लासेस यहाँ पर रोज होती हैं, आप उनको जाके देख सकते हैं। तो Unacademy platform पर आपको क्या मिलेगा? डेली लाइव क्लासेस, जिसमें स्पेशल क्लासेस यानी कि फ्री क्लासेस भी हैं और उसके अलावा live test, quiz, structured courses हैं, Unlimited Access है। लेकिन ये फीचर्स आपको मिलेंगे अगर आप Unacademy platform पर सब्सक्राइब करते हैं। और एक Subscription परचेस करने के लिए आपको क्या करना है, आप platform पर जाकर देखेंगे कि यूपीएससी की तैयारी के लिए दो तरह के Subscription है। एक है प्लस कोर्सेज, यहाँ पर आपको क्लासेस मिलेंगी, और एक है आइकॉनिक कोर्सेज। आइकॉनिक में आपको एक मेंटर मिलेगा जो आपको मेंस के लिए आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करवाएंगे, आपके डेली डाउट्स को सॉल्व करेंगे और अगर आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए इन पर्सन तो वो आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो ये प्लस और आइकॉनिक दो तरह के कोर्सेज हैं। अगर आप प्लस कोर्स लेते हैं ट्वेल्व मंथ्स का, मिनिमम एक साल तो लगता ही है यूपीएससी की तैयारी में, तो आपको ये कोर्स 49,500 रुपीज़ का नहीं बल्कि 44,500 का पड़ेगा अगर आप कोड यूज़ करते हैं MAHIPAL। तो आपको ये कोड यूज़ करना है, इससे आपका जो Subscription कॉस्ट है वो 10% कम हो जाएगा। Same goes for the iconic courses, यहाँ पर भी आपको सीधा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए ऑप्शनल की तैयारी भी करना चाहते हैं तो बहुत सारे ऑप्शनल कोर्सेज अवेलेबल हैं। यहाँ पर भी अगेन 27,000 नहीं, आपको पे करने हैं 24,700 rupees after using the discount code MAHIPAL.
और अगर आप Unacademy पर ये कॉम्बो कोर्स को परचेस करते हैं या फिर C S E optional plus plus iconic G S को आप परचेस करना चाहते हैं तो इस पर आपको कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स मिलेंगे। तो इनके प्राइसेस अगर आप अलग अलग खरीदते हैं उससे बेटर है कि आप इनको यहाँ पर एक साथ परचेस कर सकते हैं। और Unacademy पर ना केवल सिविल सर्विसेज बल्कि बहुत सारे एग्जाम्स की तैयारी होती है। सभी एग्जाम्स की तैयारी के लिए आपको सीधा टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा if you are using the code MAHIPAL. अब सत्रह फरवरी को यूनियन कैबिनेट ने Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015 को अमेंड किया है। ये इस एक्ट का पूरा नाम है। इसको आमतौर पर हम जे जे ए कहते हैं, ठीक है, Juvenile Justice Act कहते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम उसमें care and protection of children भी शामिल है। ये कानून मेनली किन चीज़ों से डील करता है? तो जैसा कि इसमें नाम बताता है जुवेनाइल, तो जो लोग अभी 18 साल की उम्र के नहीं हुए हैं, यानी कि लीगली एडल्ट नहीं हुए हैं, अगर वो कोई क्राइम करते हैं तो उनसे संबंधित कानून इसमें बताए गए हैं। फिर जो चिल्ड्रन शेल्टर होम्स होते हैं, जो बाल गृह होते हैं, उनको कैसे मैनेज किया जाएगा, उनके लिए क्या कानून होंगे, वो यहाँ पर बताए गए हैं। चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ डिस्ट्रिक्ट्स में होती हैं, वो इस कानून के तहत गवर्न होती हैं। और स्पेशल जुवेनाइल प्रोटेक्शन यूनिट्स जो जनरली स्टेट पुलिस के अंडर में होती है, वो भी सब इसमें बताया गया है। अब ये कानून कैसे चेंज हुआ है over the period of time, तो देखो पहले होता था एक जुवेनाइल डेलिंक्वेंसी कहते थे उसको, तो अब वो शब्द हटा दिया गया है, डेलिंक्वेंट जो है, तो उस तरह के शब्द अब यूज़ नहीं होते हैं लीगल भाषा में। अब इस तरह के शब्द यूज़ होते हैं, केयर, प्रोटेक्शन, थोड़े पॉजिटिव टर्म्स यूज़ होते हैं। तो juvenile justice care and protection act 1986 में लाया गया था। उसमें जुवेनाइल की डेफिनेशन लड़के लड़कियों के लिए अलग थी। लड़कों के लिए डेफिनेशन थी कि 16 साल और लड़कियों के लिए थी 18 साल। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 2000 में इसमें बदलाव लाया गया, एक नया कानून आता है juvenile justice care and protection of children act 2000। Basically major amendments थे इसमें। इसमें दोनों को कर दिया गया 18 साल, दोनों के लिए उम्र कर दी 18। फिर आया juvenile justice care and protection act 2015, again ये भी एक मेजर अमेंडमेंट था। इसमें भी जुवेनाइल की डेफिनेशन यही रखी गई है कि जो भी 18 साल से कम उम्र का है और अगर वो आ, कानून के साथ किसी कॉन्फ्लिक्ट में है, in conflict with the law, ये एग्जैक्ट टर्म है, तो फिर वो एक जुवेनाइल कहलाएगा कानून की नज़र में। अब आपने नोटिस किया होगा कि 2000 में भी 18 साल की उम्र थी, 2015 में भी 18 साल की उम्र थी, तो ऐसा क्या कारण हो गया कि इसमें कुछ बदलाव करने पड़े? इस कानून को बदलने के पीछे 2015 में सबसे बड़ा रीज़न था निर्भया केस। निर्भया बलात्कार कांड 2012 में हुआ था दिल्ली में, और उस गैंग रेप में जो लोग इन्वॉल्व थे उनमें से एक लड़का 18 साल से कम उम्र का था, लेकिन he was also part of the gang rape, उसने भी रेप किया, लेकिन वो बच गया एक बहुत लंबी सज़ा से, क्योंकि जुवेनाइल कानून जो है उस समय ये कहता था कि अगर कोई मैक्सिमम पनिशमेंट दी जा सकती है तो वो तीन साल की थी, तो उस लड़के को तीन साल एक सुधार गृह में रखा गया और उसके बाद उसके आ, वो जा सकता था, मतलब he is free now as of today. लेकिन बाकी सारे जो थे वो एडल्ट थे, ऑब्वियसली उनको सज़ा दी गई जो मैक्सिमम पनिशमेंट थी। तो उस समय लोगों में काफ़ी गुस्सा फूट पड़ा कि अगर ऐसे कोई सत्रह अठारह साल का लड़का है, मान लो अठारह साल का होने में उसको केवल चार पाँच दिन बाकी हैं, लेकिन अगर वो जघन्य अपराध में शामिल है, बलात्कार, हत्या, तो ऐसे लोगों को छोड़ दिया, छोड़ देगा क्या कानून? तो ये एक एक तरह से लूप होल था या एक लेकूने था लॉ में, और इसको भरने के लिए क्या किया गया, सरकार ने कानून में बदलाव किया। बदलाव क्या था कि अगर कोई 16 से 18 की उम्र के बीच का है, कोई भी बालक या बालिका, और उसने जघन्य अपराध किया है, तो फिर उसको एडल्ट की तरह ट्रीट किया जाएगा। उस पर वो कानून लागू होंगे जो आईपीसी की धाराएं लगती है नॉर्मली एडल्ट्स पे, वो वाली लगाई जाएंगी। तो इसमें डेफिनेशन दी गई कि हेनस क्राइम क्या होता है। हेनस ऑफेंस यानी कि जघन्य अपराध, सीरियस ऑफेंस यानी कि संगीन जुर्म या संगीन अपराध, और पेटी ऑफेंस छोटा मोटा अपराध। तो इन सबको क्लियरली डिफाइन किया गया 2015 के इस अमेंडमेंट में। तो हेनस क्राइम में कहा गया कि अगर ऐसा कोई अपराध किया जाता है जिसकी आईपीसी में सजा सात साल की है, मिनिमम सात साल की, तो फिर उसको हेनस ऑफेंस बोलेंगे। तो इसमें मेनली हत्या या फिर बलात्कार जैसे जो ऑफेंस हैं वो शामिल हैं, इनमें सब में सात साल से ऊपर की सजा होती है, तो ये हेनस ऑफेंस माना जाएगा। फिर सीरियस ऑफेंस, संगीन जुर्म, जहां पर सजा तीन से सात साल की होती है, उस तरह के प्रावधान है आईपीसी में वो। फिर पेटी ऑफेंस हो गए, छोटे ऑफेंसेस हैं जहां पर मैक्सिमम तीन साल की सजा है, उससे ज्यादा नहीं। तो इनको कैटेगराइज कर दिया गया और क्या कहा गया कि अगर कोई सोलह से अट्ठारह की उम्र में हेनस क्राइम करता है, हेनस ऑफेंस करता है, जघन्य अपराध करता है, तो फिर उसको एडल्ट के रूप में ट्राई किया जाएगा। ठीक है, they will be treated as adult by the law in the case of heinous crime. फिर आते हैं ओवरऑल इस एक्ट पर। तो देखो, इस जेजेए के अंदर में कुछ बॉडीज हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। पहला है जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड। ये बेसिकली जुवेनाइल्स के लिए एक अदालत के रूप में काम करेगा। It's a separate court for minors, उनको रेगुलर क्रिमिनल कोर्ट में नहीं ले जाया जाता। जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड बैठता है, वो उन्हें सजा सुनाता है। तो इसमें एक फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट और दो सोशल वर्कर्स इन्वॉल्व होते हैं और कम से कम एक सोशल वर्कर का महिला होना जरूरी है। फिर है चाइल्ड वेलफेयर कमेटी सीडब्ल्यूसी। ये राज्य सरकारों द्वारा स्थापित करी जाती है हर जिले में। Every district has one child welfare committee. और यहाँ पे कौन से केसेस आते हैं, जैसे कि बच्चों की देख रेख है, प्रोटेक्शन, ट्रीटमेंट, डेवलपमेंट, रिहेबिलिटेशन। तो कहीं पर भी अगर बच्चों के साथ कुछ बुरा बर्ताव हो रहा है, अगर उनको मान लो कोई अनाथ बच्चे हैं जिनको रिहेबिलिटेट नहीं किया गया है, कोई जुर्म की दुनिया से निकल कर आया है और उसको रिहेबिलिटेट करना है, तो वो सब काम देखने का काम किसका है, चाइल्ड वेलफेयर कमेटी का। तो कोई भी अगर बच्चा है, कोई भी बालक है जिसको केयर और प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, तो उसके लिए बाल गृह बनाए जाते हैं, है ना। बाल गृह हर जिले में लगभग होते हैं, लगभग सब जिलों में होते हैं, या फिर उनको भेजा जाता है फॉस्टर केयर में। फॉस्टर केयर यानी कि किसी को बोला जाता है कि आप इन्हें अडॉप्ट कीजिए, एक तरह से अडॉप्ट करके उनको फॉस्टर केयर में रखा जाता है। लेकिन ये सब कार्रवाई होगी सीडब्ल्यूसी के कहने पर। फिर है तीसरा central adoption resource authority, CARA. CARA जो है वो जैसा कि नाम आपको बता रहा है, अडॉप्शन में मदद करती है। अगर किसी को गोद लेना है, किसी को बच्चे को, तो फिर ये कारा के थ्रू होता है। भारत के अंदर ऑफिशियल अथॉरिटी कारा है। It deals with adoptions. और अब इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिल चुका है। याद रखिएगा, जब जे जे एक्ट आया तो उसके बाद से अब कारा को स्टैट्यूटरी स्टेटस, कानूनन उसको स्टेटस एक मिल चुका है। क्या आप मुझे कमेंट में कोई और स्टैट्यूटरी बॉडी के बारे में बता सकते हैं? कम से कम एक स्टैट्यूटरी बॉडी मेंशन कर दो।
फिर चौथा होता है स्पेशल जुवेनाइल यूनिट। ये पुलिस का एक अंग है, एक state unit, state police force का एक स्पेशल अंग होता है जो मेनली माइनर्स या फिर जुवेनाइल्स को हैंडल करता है। तो मान लो अगर जुवेनाइल्स के क्राइम काफ़ी ज़्यादा हैं तो वहाँ पर लगभग हर स्टेट में एक स्पेशल जुवेनाइल यूनिट होता है, वो उनके साथ डील करेगा। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Unacademy Summit 2.0 20 और 21 फरवरी को होने जा रहा है Unacademy platform पर। यहाँ पर आपको देश के टॉप ब्यूरोक्रेट्स और एमिनेंट लोगों से मिलने का, उनकी बातें करने, उनकी बातें सुनने का आपको अवसर मिलेगा, उनके एक्सपीरियंसेस से आप सीख सकते हैं। तो please log on to Unacademy platform and you can watch this summit for free. अब आते हैं हम अमेंडमेंट्स पर। तो 2015 का जो ये कानून है इसमें क्या अमेंडमेंट्स प्रपोज किए गए हैं? तो देखो, इसमें पहला अमेंडमेंट तो है कि कौन मेंबर बन सकता है चाइल्ड वेलफेयर कमेटी का, उसके एलिजिबिलिटी कंडीशंस को थोड़ा सा बढ़ाया गया है और उसके अंदर ये सबसे बड़ा एक बदलाव है। दूसरा, definition of children in need of care and protection will be modified. तो यानी कि कौन वो बच्चे हैं जिनको केयर चाहिए, जिनको प्रोटेक्शन चाहिए, उसमें पहले ट्रैफिकिंग विक्टिम्स को नहीं शामिल किया गया था। ट्रैफिकिंग यानी कि मान लो बच्चों को एक जगह से दूसरी जगह उनकी तस्करी करी जा रही है, उनको पुलिस ने छुड़ा लिया, तो वो ट्रैफिक्ड चिल्ड्रन है। तो जो अगर कोई ट्रैफिकिंग के विक्टिम है या ड्रग अब्यूज या चाइल्ड लेबर के विक्टिम है तो उनको भी केयर और प्रोटेक्शन की जरूरत है और उनको अब इस जेजेए के अंडर में लाया जाएगा, इसके दायरे में। यानी कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि बच्चे ने क्राइम किया है, अगर बच्चे के खिलाफ भी कुछ शोषण हो रहा है उसका, तो उसको भी पूरा प्रोटेक्शन इस कानून के तहत मिलता है। It will also include children who have been abandoned by their guardians. तो मान लो कि कोई बच्चा जिसके माता पिता नहीं है, उसको उसका कोई परिवार का दूसरे लोग उसको संभाल रहे थे, लेकिन वो भी उसे अब छोड़ देते हैं, तो ऐसे बच्चों को भी केयर और प्रोटेक्शन दिया जाएगा। तो ये थोड़ा सा बेसिकली बच्चों के लिए, जो शोषित बच्चे हैं जिनके साथ सही से केयर जिनकी नहीं हो पा रही है समाज में, उनको केयर और प्रोटेक्शन देने के लिए उसका दायरा बढ़ाता है, उसकी डेफिनेशन को थोड़ा सा वाइड करता है। अगला बदलाव यह है कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट्स और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट्स के पावर को थोड़ा सा इंक्रीज किया गया है। तो जो एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, आपका भी लक्ष्य यही होना चाहिए कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बने एक दिन। हालांकि उस सपने को पूरा करने में अभी 4 से 5 साल लगेगा, ट्रेनिंग पीरियड होगा, उसके बाद प्रोबेशन होगा, फिर आप फाइनली जाके डीएम बन सकेंगे, वो भी उसमें भी 1-2 साल और लग जाएंगे। तो लेकिन जब आप डीएम बनेंगे या जब आप एडीएम बनेंगे तो आपके पास भी ये शक्तियां होंगी और इसीलिए आपको ये सब अभी पढ़ना जरूरी है। अभी भी पढ़ो, आगे भी पढ़ना पड़ेगा। ऑलराइट, तो देखो अब यहाँ पर डीएम के पास थोड़े से ज़्यादा पावर्स आ जाएंगे। पावर क्या है कि डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट अब डीएम के अधीन काम करेगा। अगर कोई चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन रजिस्टर होने जा रहा है तो डीएम पहले उसकी जांच करेंगे, ये देखेंगे कि क्या उसके पास एक्चुअली में कैपेसिटी है कि बच्चों की वो देखरेख कर सके। आपने कुछ साल पहले सुना होगा कि बिहार में एक बहुत बड़ा केस आया था इस तरह का, जहां पर इन चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस में बच्चों की देखरेख सही से नहीं हो रही थी, लड़कियों का शोषण हो रहा था। तो इस तरह के आगे केसेस ना आए, इसीलिए ये देखा जाएगा, बैकग्राउंड चेक किया जाएगा, कैपेसिटी है या नहीं उस ऑर्गेनाइजेशन की एक चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन चलाने की, ये सभी काम करे जाएंगे अब डीएम के द्वारा। फिर डीएम को ये भी पावर दिया गया है कि वो अपने स्तर पर यानी इंडिपेंडेंटली child welfare committee, specialised child welfare committee या जुवेनाइल पुलिस यूनिट या अन्य रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशंस जो बालकों के लिए काम कर रहे हैं उनको इवैल्यूएट कर सकें, उनको देख सकें, चेक कर सकें, ये अधिकार भी यहाँ पर डीएम को दे दिया जाएगा। अगला बड़ा बदलाव है इस जघन्य अपराध की डेफिनेशन को लेकर। देखो यहाँ पर एक केस आया था जिसके कारण ये बदलाव किया गया है। बदलाव क्यों लाया गया? क्योंकि एक लड़का था जो 16 से बड़ी उम्र का था लेकिन 18 से कम उम्र का था, उसने गाड़ी चलाते वक्त एक आदमी को मार दिया था। लेकिन अब ये क्या होता है कि आईपीसी की धारा 304 के तहत आता है, ठीक है, कल्पेबल होमिसाइड, लेकिन वो मर्डर नहीं है कि आपने किसी का खून जानबूझकर नहीं किया है लेकिन आपसे मर्डर हो गया है, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है, 304 में अगर मान लो आपकी गाड़ी से किसी का एक्सीडेंट हो जाए और आप वो व्यक्ति मर जाता है तो आपको 10 साल की मैक्सिमम सज़ा हो सकती है, लेकिन यहाँ पर मिनिमम सज़ा का कोई प्रावधान नहीं है इसमें। तो ये जो लड़का था 16 से 18 के बीच की उम्र का, इसको जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने तो कहा कि इसको एडल्ट की तरह ट्रीट करो क्योंकि ये हेनस क्राइम है, लेकिन उसने लड़के के परिवार ने अपील करी, अपील करी, फाइनली हाई कोर्ट जो है उसमें तो वहाँ तक मामला पहुँचा। अल्टीमेटली ये कोर्ट्स ने क्या कहा कि ठीक है मैक्सिमम 10 ईयर्स है लेकिन मिनिमम का कोई प्रावधान नहीं है इसमें 304 में, है ना, तो इसको एडल्ट की तरह नहीं माना जाएगा, तो ये जघन्य अपराध की उसमें श्रेणी में नहीं आएगा। क्योंकि यहाँ पे क्या डेफिनेशन थी 2015 वाले कानून के अनुसार कि मिनिमम पनिशमेंट ऑफ 7 ईयर्स होनी चाहिए, और 304 कल्पेबल होमिसाइड में मिनिमम का कोई प्रावधान नहीं है, मैक्सिमम का प्रावधान वहां पे दिया गया है 10 साल। तो इसीलिए वो लड़का एडल्ट की तरह ट्राई नहीं किया गया, वो जुवेनाइल की तरह ट्राई किया गया। तो ये एक और लूप होल निकल गया। मतलब बताओ, इतना कानून सोचते हैं, विचारते हैं, फिर भी 2015 में भी ये लूप होल रह गया। तो फाइनली अब इसको भी रोकने के लिए एक अमेंडमेंट यहाँ पर लाया गया है। अमेंडमेंट क्या है कि सीरियस ऑफेंसेस वाली ये जो कैटेगरी है ना, यहाँ पे पहले क्या था 3 से 7 साल की सज़ा, अब इसमें एक और कैटेगरी ऐड करी गई है, उसमें क्या इंक्लूड होगा, where the sentence is more than 7 years but no minimum sentence is prescribed, यानी कि ऐसी धाराएं जहां पर 7 साल की सज़ा तो है, 7 साल से ज़्यादा की सज़ा भी है, लेकिन कोई मिनिमम सेंटेंस नहीं है। तो मान लो 304 ही समझ लो, तो 304 में मैक्सिमम 10 साल है, मिनिमम कुछ नहीं है, तो ये भी सीरियस ऑफेंस की श्रेणी में आएगा। तो ये लूप होल मिटा दिया गया है। अब देखो ये जे जे ए के जो नए कानून वाले प्रावधान थे 2015 में आए थे, 2016 में रूल्स नोटिफाई किए गए थे, इसके बावजूद अभी तक हर जगह सी डब्ल्यू सी का फॉर्मेशन नहीं हुआ है, ये अभी तक चल रहा है। 2021 की ये लेटेस्ट न्यूज़ है, देखो जनवरी 29 की है, why there is a delay in C W C formation, high court ask state. तो कई राज्यों में इस तरह की प्रॉब्लम चल रही है और जो माइनर्स के केस हैं वो अक्सर कोर्ट्स में बहुत धीरे चलते हैं, उसके लिए भी बहुत इशूज़ आते हैं। तो अभी कोर्ट्स बार बार ये कहते हैं कि इन रिफॉर्म्स को इंप्लीमेंट क्यों नहीं किया जा रहा है, 2015 वाले रूल्स को भी, 16 वाले रूल्स को भी अभी तक इंप्लीमेंट क्यों नहीं किया गया है। तो जो juvenile justice care and protection of children model rules थे 2016 के, पहले कानून आता है, कानून के बाद में रूल्स आते हैं, इनको इंप्लीमेंट जल्द से जल्द किया जाए।
और अभी जो बच्चों के खिलाफ अपराध हैं वो भी बढ़ रहे हैं, 2021 में बढ़ रहे हैं। अगर आप जो लेटेस्ट क्राइम डेटा है एनसीआरबी का डेटा देखें तो बच्चों के खिलाफ अपराध बढ़ते जा रहे हैं, तो जेजेए के प्रावधानों को लागू करना बहुत ही ज़रूरी है। फाइनली मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बता देता हूँ। तो देखो part 4 directive principles of state policy में ये लिखा गया है आर्टिकल 39 ए में कि स्टेट का क्या काम है, legal aid, free legal aid provide करना, है ना, through suitable legislation, schemes etcetera. तो सरकार पूरी कोशिश करेगी कि अपने नागरिकों को फ्री में, मुफ्त में लीगल सहायता प्रदान करी जाए। आपको अगर इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Pathfinder के Telegram Channel से उसे कर सकते हैं। Pathfinder underscore UPSC Telegram channel का आईडी है और यहाँ से आप क्यूआर कोड भी उसका स्कैन कर सकते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके अपना फीडबैक भी मुझे बताइए। Thank you very much, have a great day.